जी बिल्कुल, आप ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछे और अभी के जो बात करूँ दो मेंस और तीन प्रीलिम्स का बात करूँ तो इसमें ये है कि बीपीएससी का और जो वर्तमान में पैटर्न हुआ कि हाल ही में आप देखे होंगे कि सिक्सटी नाइन पीटी का जो एग्ज़ाम हुआ है।
का पैटर्न था। जैसे सत्तरवीं बीपीएससी के लिए बात किया जाए, क्या सुझाव रहा होगा नए बच्चों के लिए जो आप सिलेक्टेड?
जी, अभी मेरा यही सुझाव रहेगा कि बेसिक जो भी सिलेबस है, प्रीलिम्स का है, मेंस का है, वो दोनों को मैं पहले नोट डाउन किया, देखा कि क्या-क्या इसमें कॉमन है।
का जो फंडा।
मैं उन कॉमन चीज़ों को पहले पढ़ा। कॉमन चीज़ जब मेरा ख़त्म हो गया तो उसके बाद मैं क्या किया कि सेल्फ स्टडी या कोई आपका मेंटर हो या फिर वैसा कोई टेस्ट सीरीज हो, क्योंकि अब तो बीपीएससी में गया था।
सर के गाइडेंस में।
तो ये है कि अगर आपको इंटरव्यू बहुत अच्छा मार्क्स लाना है तो इसका कोई वैसा नहीं है कि रटा रटाया तरीका है, लेकिन आप जो आसपास होने वाली घटनाएं हैं, मतलब आप पेपर पढ़े, अपने ऑप्शनल जो भी है आपका उससे रिलेटेड आपके।
Welcome to Nayan Ultimate. उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छे होंगे। इस वक्त हमारे साथ Amit Kumar सर बैठे हुए हैं, जिनका सिलेक्शन 67 बीपीएससी में 151 रैंक के साथ हुआ है। इनसे आज हम बातचीत करने वाले हैं, कैसे उन्होंने तैयारी किया, क्या स्ट्रगल रहा, बुक लिस्ट कौन सी उन्होंने पढ़ा, टेस्ट सीरीज, सब कुछ के बारे में। यदि आप लोग नया है चैनल को Subscribe कर ले और वीडियो में अंत तक बने रहे। सबसे पहले सर आपको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं।
धन्यवाद आपको।
जी, कैसा लग रहा है सर इस वक्त आप?
जी, बहुत अच्छा लग रहा है। अब मतलब एक लंबे संघर्ष के बाद जब एक मुकाम हासिल होता है तो ऑब्वियसली बहुत अच्छा लग रहा है मुझे।
जी जी सर, शुरुआत से अपना नाम, एजुकेशनल बैकग्राउंड सब कुछ बताइए आप दर्शकों को।
जी। जी अ, मेरा नाम Amit Kumar है और मैं टेंथ और ट्वेल्थ तक की पढ़ाई अपने होम टाउन से किया हूँ।
जी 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 जी
समस्तीपुर है मेरा होम टाउन, वहाँ से किया हूँ। और उसके बाद मैं आईआईटी का तैयारी करने के लिए कोटा, मतलब कोटा गया, वहाँ मैं आईआईटी की तैयारी किया और आईआईटी के साथ साथ मेरा ए आई ट्रिपल भी हो गया।
जी जी
तो ए आई ट्रिपल ई के रैंक के द्वारा मैं के आई I T university Bhubaneswar से मेरा बीटेक कंप्लीट हुआ इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में।
जी जी
उसके बाद मैं जॉब मुझे मिला, जॉब करने प्राइवेट जॉब मैं मतलब ज्वाइन किया। उसके बाद मेरा मन शुरू से था कि मैं सिविल सर्विसेज के तरफ मतलब जाऊं और मेरा इच्छा था, चाइल्डहुड ड्रीम था मेरा कि मैं सिविल सर्विसेज को ही चुनूं और एक इच्छा था कि मैं समाज में कुछ नया बदलाव अपने तरफ से जो मुझे लगता था कि कर सकता हूँ सोसाइटी को, वो मैं करूँ। इसके लिए मैं प्राइवेट जॉब को छोड़ के सिविल सर्विसेज का प्रिपरेशन दो हज़ार अठारह से, इवन कि मैं 2017 से ही क्लास ज्वाइन कर लिया था, कुछ कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट जो मुझे मतलब बेसिक चाहिए था, और 18 से मैं कम्प्लीटली इसी का प्रिपरेशन कर रहा हूँ और रिजल्ट आपके सामने है आज।
ओके, क्या वजह है कि आईआईटीएन एनआईटीएन ही आजकल ज़्यादा मतलब रिजल्ट ले रहे हैं यूपीएससी में, बीपीएससी में?
जी, इसका कोई वैसा खास वजह नहीं है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि अगर बेसिक बात किया जाए तो अ, मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी जो एन I T I I T निकालते हैं तो उनका थोड़ा सा जब बचपन से अ, जो फोकस्ड होता है स्टडी के तरफ थोड़ा ज़्यादा होता है। मुझे लगता है कि थोड़ा सा वो जो कॉलेज में उनका बीटेक का चार साल होता है उसमें वो बाकी स्टूडेंट से कुछ ज़्यादा एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं, थोड़ा प्रेशर हैंडल करने का उनके पास टेक्निक आ जाता है कि आप जानते ही हैं कि क्या था, कैसा होता है बीटेक का जो एग्ज़ाम होता है सेमेस्टर का कि एक रात में दस बुक पढ़ के, हाँ चार चार बुक पढ़ के कल सुबह सेमेस्टर लिखना।
जी एक रात में मतलब मैं मैंने सुना हुआ ऐसा, मैं भी तो नहीं किया हुआ लेकिन मैं सुना हुआ ऐसा।
हाँ तो थोड़ा सा वो स्मार्ट हो जाता है बाकी अन्य से, मतलब हर चीज़ में, तो वो थोड़ा प्रेशर को और ज़्यादा हैंडल अच्छे से कर पाते हैं और कोई ख़ास वजह नहीं है, बाकी लोग भी अच्छा कर रहे हैं इस फील्ड में और ये है।
जी, आपने बीपीएससी 67 का सर क्वेश्चन देखे होंगे, जिस हिसाब से पैटर्न बदल रहा है बीपीएससी में, नए स्टूडेंट को अब क्या करने की जरूरत है?
जी बिल्कुल, आप ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछे। और अभी के जो पिछले मैं अगर तीन बार से बात करूँ, दो मेंस और तीन प्रीलिम्स का बात करूँ, तो इसमें ये है कि बीपीएससी का जो पहले का पैटर्न था और जो वर्तमान में पैटर्न हुआ कि हाल ही में आप देखे होंगे कि सिक्सटी नाइन पीटी का जो एग्ज़ाम हुआ है।
जैसे सत्तरवीं बीपीएससी के लिए बात किया जाए तो क्या सुझाव रहा होगा नए बच्चों के लिए, यदि आप सिलेक्टेड हैं तो?
जी अभी मेरा यही सुझाव रहेगा कि बेसिक जो फंडामेंटल चीज़ें हैं, जो एनसीईआरटी वगैरह है, उनको अच्छे से पढ़ें, बार बार पढ़ें और उस पर अपना पकड़ बनाएं। उसके बाद जो भी उससे रिलेटेड रेफरेंस बुक है उसको पढ़े और अपने जो मूलभूत चीज़ें हैं इससे रिलेटेड कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं वो अच्छे से प्रिपेयर करें। उसके बाद इस फील्ड में आए तो आपको सफलता जो मतलब चांसेज है मिलने का वो जल्दी और कम समय में मिल जाएगा। अगर अगर आप वैसे कोई बहुत सारा मटेरियल का ढेर लगा लेंगे तो मुझे लगता है कि वो सही तरीका नहीं होगा। तो अभी जो भी न्यू एस्पिरेंट हैं, आने वाले हैं और जो कर रहे हैं, उनके लिए मेरा यही सुझाव है कि आप जो बेसिक चीज़ें हैं, जो टेक्स्ट बुक है उसको पढ़े, सेल्फ स्टडी पे ध्यान दें और सफलता बिल्कुल मिलेगा आपको। थोड़ा पैटर्न हो गया है टफ, क्वेश्चन थोड़ा डीप पूछा जा रहा है। आप कुछ क्वेश्चन को देखेंगे कि यूपीएससी पैटर्न का क्वेश्चन इस बार ज़्यादा हुआ है, ज़्यादा पूछा गया सिक्सटी नाइन बीपीएससी में। तो मुझे लगता है कि सिक्स सेवेंटी बीपीएससी में भी ये क्वेश्चन मतलब कंटिन्यू करेगा। इसके लिए बच्चों को पहले से ज़्यादा थोड़ा सा, पहले क्वेश्चन फैक्चुअल पूछा जाता था, लेकिन वर्तमान में फैक्चुअल के साथ साथ कंसेप्चुअल चीज़ें ज़्यादा पूछा जा रहा है, तो उस पर फोकस करने की ज़रूरत है।
ओके, मेंस की आंसर राइटिंग के बारे में बताइए कि कब से आंसर राइटिंग की शुरुआत में स्टूडेंट को करना चाहिए?
जी, जहाँ तक मेरा मेंस का मैं किया हूँ, मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बता सकता हूँ कि जो मेरा आंसर राइटिंग का जो स्ट्रेटजी रहा, पहले तो मैं दोनों प्रीलिम्स और मेंस को इंटीग्रेटेड रूप से पढ़ा। जो उसका जो भी सिलेबस है, प्रीलिम्स का है, मेंस का है, वो दोनों को मैं पहले नोट डाउन किया, देखा कि क्या क्या इसमें कॉमन है। मैं उन कॉमन चीज़ों को पहले पढ़ा। कॉमन चीज़ जब मेरा ख़त्म हो गया तो उसके बाद मैं क्या किया कि सेल्फ स्टडी या कोई आपका मेंटर हो या फिर वैसा कोई टेस्ट सीरीज हो, क्योंकि अब तो बीपीएससी में ऑप्शनल हट गया है और एसे का मतलब भूमिका बढ़ गया है, तो शुरुआत से अगर आप दो तीन महीने की तैयारी अगर फंडामेंटल आपका क्लियर हो जाता है।
सर सच में ऐसा सिस्टम ऐसे वाला था या ऑप्शनल नहीं था या था?
जी सर, अड़सठवीं में ऑप्शनल था ये, अड़सठवीं से आ, मतलब नया हुआ है जी, अभी सड़सठवीं तक था, ऑप्शनल था, तो अब तो ऐसे आ गया है।
जी हटा है जी।
तो शुरुआत के दो तीन महीने के बाद जब आपका फंडामेंटल हो जाए तो आप उसको उसके बाद आंसर राइटिंग आप कीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आप क्वालिटी आंसर लिख पाएंगे। शुरुआती में आप थोड़ा सतही हो जाएंगे क्योंकि आपके पास अगर जानकारी कम होगी तो आप जब लिखने जाएंगे तो आपको ये पता नहीं चलेगा मुझे लिखना क्या है, छोड़ना क्या है। तो बाद में जब आप लिखेंगे तो आप एक मैच्योर आंसर लिखेंगे जिसका डिमांड करता है BPSC यूपीएससी।
इंटरव्यू की तैयारी आपने कैसे किया था?
जी, इंटरव्यू का तैयारी जैसे मैं बताऊं आपको, इंटरव्यू और मेंस का तैयारी मेरे एक अमित पांडे सर हैं, मैं उनके गाइडेंस में किया।
जी।
मैं उनका नाम इसलिए इस चैनल पे लेना चाहता हूं कि मेरे इस सिलेक्शन में मैं कुछ भी नहीं हूं, उनका मोर देन 99% उनका योगदान है। आज जो मेरा प्रीलिम्स और मेंस और इंटरव्यू क्लियर हुआ है, जो भी मुझे पोस्ट मिला है, इसमें सर का बहुत योगदान है। और मैं इंटरव्यू की तैयारी सर के गाइडेंस में ही किया था, इवन के मेंस का तैयारी भी मैं सर के गाइडेंस में किया था, मेरा ऑप्शनल भी मैं सर के गाइडेंस में किया था। तो ये है कि अगर आपको इंटरव्यू बहुत अच्छा मार्क्स लाना है तो इसका कोई वैसा नहीं है कि रटा रटा तरीका है, लेकिन आप जो आसपास होने वाली घटनाएं हैं, मतलब आप पेपर पढ़े, अपने ऑप्शनल जो भी है आपका उससे रिलेटेड, आपके हॉबी से रिलेटेड, इन सब चीज़ों पे थोड़ा फोकस करें। और ख़ासकर जो अभी वर्तमान में न्यूज़ चल रहा है पेपर में, उस पर ज़्यादा फोकस करें तो इंटरव्यू अच्छा होगा आपका।
ओके, आप कितने घंटे पढ़ाई करते थे?
जी, ऐसा कोई मेरा घंटा फिक्स नहीं था कि मैं कितना घंटा पढ़ता था। हाँ, लेकिन एक चीज़ ये फिक्स था कि मैं टॉपिक डिसाइड करता था कि मुझे एक वीक में कितना टॉपिक करना है।
जी।
और जैसे प्रीलिम्स आने वाला तो उससे रिलेटेड मैं स्ट्रेटजी बनाता था, फिर मेंस से रिलेटेड बनाता था। तो मैं पढ़ता था, जो सामान्य स्टूडेंट पढ़ते हैं, मैं अपना टारगेट पूरा करता था। तो मैं थोड़ा टारगेट बेस्ड पढ़ाई ज़्यादा करता था कि कोई भी चीज़ को टारगेट ले लेना है, सात दिन में अगर दस टॉपिक है तो मुझे एक दिन में one point two five topic करना है, तो मैं करके सोता था। ये नहीं कि मैं दस बजे रात तक पढ़ा हूँ, टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ तो इसको कल कर लेंगे। मैं कल पे जनरली चीज़ों को नहीं टालता था, जितना संभव होता था मैं उस चीज़ को उस डे में ही कंप्लीट करने का ट्राई करता था। ये मेरी स्ट्रेटजी थी।
पूरे दिन का अपना टाइम टेबल बताइए, कैसे कैसे आप दिन की शुरुआत करते थे?
जी, दिन का टाइम टेबल ये था कि मैं अर्ली मॉर्निंग जगने वाला हूँ, मतलब मुझे बहुत सुबह में जगना अच्छा लगता है।
सुबह सुबह।
जगने के बाद मैं सुबह में एक दो घंटा अपने मतलब जॉगिंग करता हूँ, एक्सरसाइज करता हूँ, योगा करता हूँ। सात बजे के बाद मैं थोड़ा सा ब्रेकफास्ट करने के बाद उसके बाद मैं लाइब्रेरी जाता था और लंच तक पढ़ाई करता था। फिर आफ्टर लंच मैं एक दो घंटे का ब्रेक लेके फिर दोपहर दोपहर से लेकर तब डिनर तक मैं पढ़ाई करता था। और रात में जो मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं अपना जो टारगेट था वो पूरा करके ही सोता था। इसके लिए कोई मेरा फिक्स मतलब ये नहीं था कि मैं रात में बारह बजे सो जाऊंगा, कभी कभी मुझे तीन भी बजता था और कभी कभी वैसे मैं जनरली ग्यारह बजे सो के सुबह वही चार से पाँच के बीच में मैं उठता था डेली।
जी। जी। comment में कई सारे क्वेश्चन आते रहते हैं कि पढ़ते पढ़ते अचानक नींद आ जाए, कभी कभी ऐसा होता है कि टॉपिक कोई कठिन टॉपिक आ गया तो नींद आने लगता है, उस टाइम पे मतलब कैसे हैंडल करते थे?
जी, ये स्वाभाविक प्रक्रिया है और प्रैक्टिकल चीज़ें हैं। नींद सबको आता है, मुझे भी आता था।
जी।
और सबको आता है कि आप पढ़े, कोई भी बोरिंग चीज़ है या बोरिंग नहीं कह सकते हैं, एक्चुअली ये है ना कि जो आप सिविल सर्विसेज का प्रिपरेशन करते हैं उसमें सारा चीज़ इंटरेस्टिंग है।
जी।
अगर कोई चीज़ आपके इंटरेस्ट का एरिया है तो तो आप उसको बहुत मतलब चाव से पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। और कुछ उस टाइप का चीज़ है कि आपको थोड़ा समझ में कम आ रहा है तो वो थोड़ा उसको लोग बोरियत नाम देते हैं कि यार बहुत टफ है, और नींद आने लगता है।
उसी टाइम पर नींद आने।
तो मैं क्या करता था कि आ, मेरा एक दो प्लान होता था, ए बी सी। अगर मुझे नींद आता था तो मैं वीडियो देखता था, उसी से रिलेटेड जो भी मेरा दिन का बैकलॉग होता था, वीडियो जो मैं फॉलो करता था तो वीडियो देखता था। अगर वीडियो में मन नहीं लग रहा है तो मैं कुछ और जैसे अपना कुछ बुक वगैरह पढ़ता था मैं, क्योंकि मैं साहित्य का स्टूडेंट हूँ तो मुझे बुक पढ़ना, नॉवेल पढ़ना अच्छा लगता था, तो मैं रात में वो पढ़ के सो जाता था।
जी।
ये था मेरा
जी, आपका ऑप्शनल क्या है?
मेरा हिंदी साहित्य है।
जी, तो हिंदी साहित्य ही आपने मतलब क्यों लिया?
जी एक्चुअली ये हिंदी साहित्य में अभी रिसेंटली दो अटेम्प्ट से दे रहा हूँ। इससे पहले मेरा फिलोसफी ऑप्शनल हुआ करता था, तो मैं उसमें बहुत अच्छा नहीं कर पा रहा था। तो हिंदी साहित्य लेने के पीछे दो तीन मूलभूत कारण है। एक तो ये कि मेरा ये मतलब इंटरेस्ट एरिया है, मैं ना चाहते हुए भी इसको पढ़ता था। जैसे मुझे प्रेमचंद का जो भी गोदान है, आप सुने होंगे नाम, जो कि बहुत बहुत फेमस चीज़ है, फेमस नॉवेल है, तो मैं उसे अभी तक लगभग पच्चीस बार पढ़ चुका हूँ।
जी जी हाँ। जी। पच्चीस बार।
पच्चीस बार से ज़्यादा मैं पढ़ चुका हूँ। मतलब अभी रिसेंटली प्रिपरेशन से पहले मैं उसे चौदह से पंद्रह बार पढ़ चुका हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता था साहित्य पहले से पढ़ने में। और दूसरी बात कि आप रिसेंटली, ऐसा तो मेरे पास कोई अभी फ़िलहाल डाटा नहीं है, लेकिन मुझे लगता है जो भी लोग सिलेक्ट हुए हैं और मैं जो भी टॉपर्स का वीडियो देखता था और फिर उनका मार्क्स देखता था, तो ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है। अगर आप साहित्य को अच्छे से पढ़ लेंगे, इनकी जो मूलभूत बातें हैं उनको समझ लेंगे, तो आप, मुझे लगता है कि सिलेक्शन में इसका मोर देन एट्टी परसेंट योगदान हो सकता है। आपको अच्छा रैंक दिलवाने में तो बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है।
ओके, इंटरव्यू में क्या सब क्वेश्चन पूछा गया था, कुछ क्वेश्चन बताइए।
जी, इंटरव्यू में तो जो मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट है वहाँ से शुरू किया गया था, और जो भी मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट है कि छायावाद के कौन से कवि हैं, चार मतलब उसके कौन से स्तंभ है, इस टाइप के।
जी।
उसके बाद जो मेरा इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड है इंजीनियरिंग का, उस टाइप से मेरे मतलब ग्रेजुएशन सब्जेक्ट से पूछा गया। एक दो क्वेश्चन मेरे हॉबी से पूछा गया कि जैसे मैं सोलो ट्रैवलिंग करता हूँ तो आपका ये सोलो ट्रैवलिंग का प्रशासन में क्या योगदान है, इससे आप प्रशासन को जब जाएंगे प्रशासन में तो इसका और क्या-क्या मतलब उपयोग हो सकता है, क्या चेंज करेंगे इसके लिए, इससे आप क्या सीखते हैं। तो मेरा जो इंटरव्यू का टोटल रहा, कुछ आईआर रहा और ज़्यादातर ऑप्शनल और ये हॉबी, ये रहा मेरा। मुझे लगता है कि ये कोर एरिया है, ग्रेजुएशन, हॉबी, ऑप्शनल, ये यही पूछा गया मुझसे, तो यही पूछा गया जो मेरा इंटरव्यू था उसमें।
ओके, थैंक यू, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपने टाइम दिया इसके लिए।
Thank you very much, thank you.